राम राम सा, जय हिंद। हाल ही में शिप्रापथ मानसरोवर में जो घटनाक्रम पुलिस के साथ में मंत्री जी का और उसके साथ में उसमें एक सैनिक को गिरफ्तार करने का प्रकरण हुआ है, उन सबको लेकर के हमारे बीच में सेना से ही कैप्टन के रूप में रिटायर्ड सम्मान्य कैप्टन आर पी ढाका साहब हैं, रामप्रसाद जी ढाका। सर, कोई भी सैनिक जब छुट्टी आता है या ऑन ड्यूटी होता है तो एज ए सिविलियन के रूप में वो किस तरीके से प्रोटोकॉल का पालन करता है और अगर किसी तरह के कोई वो अपराध में, नशे में या कोई भी ऐसी हरकत करते हुए पाया जाता तो उस दौरान पुलिस क्या उसके साथ ट्रीट कर सकती है, उसको लेकर के बताएँ। पहले तो एक फौजी को क्या प्रोटोकॉल पालन करना चाहिए ऑन ड्यूटी या छुट्टी?
सैनिक एक जिम्मेदार और अनुशासन प्रिय होता है और अनुशासन का नाम ही सेना होती है। तो इसलिए अगर सेना में आदमी सेवारत हो या सेवानिवृत्त हो, छुट्टी पे हो या ड्यूटी पे हो, उसको सारे तरह के सामाजिक प्रोटोकॉल लागू होते हैं, जिससे समाज में कोई अवैध गतिविधियाँ हो, नशीली चीज़ों का प्रचार प्रसार हो या उनमें कोई लिप्त आदमी हो तो छुट्टी के दौरान भी उसको ऐसी जगह जाने से अवॉइड करना चाहिए और जाने के बाद अगर वो वहाँ पाया जाता है तो उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई बनती है, क्योंकि सैनिक को असामाजिक गतिविधियों में शामिल होने का कोई प्रावधान नहीं है और सैनिक को वहाँ जाना भी नहीं चाहिए और बचना चाहिए।
अच्छा, दूसरी चीज़, कभी कभार मान लो गलती से कोई इंसिडेंट ऐसा हो जाता है कि वो भी ऐसी घटनाओं में, अपराधों में लिप्त पाए जाते हैं और पुलिस से अपनी आइडेंटिटी छुपाते हैं कि वो अपना सैनिक होने का परिचय भी नहीं देते हैं और इसके बावजूद वहाँ पर दादागिरी करते हैं, तो उन लोगों के साथ कैसा सलूक हो?
ये बहुत गलत बात है, क्योंकि अब आदमी जाने अनजाने में या किसी कारणवश या दोस्तों के साथ या कोई पारिवारिक फंक्शन में ऐसी जगह चला भी जाता है तो ऐसी पुलिस के साथ कार्रवाई होने के बाद उसको तुरंत अपनी आइडेंटिटी बतानी चाहिए। उसके दो कारण हैं। एक तो पुलिस सहानुभूति के तौर पर नॉर्मल बयान लेके उसको छोड़ देगी, क्योंकि पुलिस को भी पता है कि ये आदमी नौकरी में है, किसी कारण से, पारिवारिक कारण से या जाने अनजाने में आ गया होगा। दूसरा, अगर वो छुपाता है, नहीं बताता है, तो वो फिर उसके साथ सिविल आदमी के तहत कार्रवाई की जाती है और बाद में जब पता लगता है तो वो एक पुलिस के लिए भी दुविधा हो जाती है, क्योंकि एक्चुअली नियम ये होता है कि अगर सैनिक किसी भी गतिविधि में पाया जाता है तो पुलिस को आइडेंटिटी होने के बाद में तुरंत उनको पुलिस, मिलिट्री पुलिस को और सेना के अधिकारियों को सूचना दी जाती है कि भाई आपका ये जवान है और इस गतिविधि में लिप्त पाया गया है, तो वो उसकी कार्रवाई मिलिट्री के इलाके में ही होती है।
अच्छा, अभी ये भी बताया गया कि जवान ने, पुलिस का कहना है कि जवान ने अपनी आइडेंटिटी नहीं बताई कि मैं सैनिक हूँ, जबकि दूसरे जब पूरा प्रकरण हो गया और उन पर रोब झाड़ते रहे, आपस में एक दूसरे पर सैनिक आरोप लगा रहा है, पुलिस आरोप लगा रही है, उसके बाद में मंत्री जी की एंट्री होती है और मंत्री जी जिस तरीके से थाने में आकर के, सीएम के विधानसभा क्षेत्र में आकर के अफसरों को धमकाते हैं, इसको कितना उचित मानते हैं?
मंत्री होने के नाते उनको इस बारे में ज़्यादा इतना ऑन ड्यूटी अधिकारियों के साथ और जवानों के साथ ऐसा नहीं करना चाहिए था, क्योंकि उनको जब सूचना मिली है तो उनको पहले ये पता करते हैं कि भाई पुलिस वालों को उसने अपनी आइडेंटिटी दी थी कि नहीं, क्योंकि जहाँ तक मैंने सुना है और पढ़ा है उस जवान ने आखिरी तक जब तक जमानत होकर नहीं चली गई उसने ये नहीं बताया कि मैं सेना में सेवारत हूँ। अगर उसने ऐसा बयान देता तो शायद उसके साथ ऐसी कोई बात भी नहीं होती और उसको पुलिस छोड़ देती। और मंत्री स्तर पे इस तरह की बयानबाजी निंदनीय है, क्योंकि उनको इस प्रकार का नहीं करना चाहिए, क्योंकि वो एक पूरे राजस्थान को रिप्रेजेंट करते हैं और वैसे भी विधानसभा क्षेत्र जो सांगानेर लगता है ये सीएम साहब का इलाका है, तो उन्हें इस प्रकार से उसको सीएमओ को भी इन्फॉर्म करना चाहिए कि आपके इलाके में ऐसा हुआ है। लेकिन इस प्रकार ऑन ड्यूटी अधिकारियों के साथ और जवानों के साथ जो वार्तालाप हुआ है वो दुखद है। मंत्री स्तर पे ऐसा नहीं होना चाहिए और मैं तो यही आग्रह करूंगा कि मंत्री स्तर के लोगों को इस प्रकार के बयानबाजी से बचना भी चाहिए। हाँ, सहायता करना एक जनता का जनप्रतिनिधि होने के नाते सहायता करनी चाहिए, वो एक अलग विषय रहता है।
अभी इसमें ये पता लगा है कि जो वैसे तो सेना को और पुलिस को जाति धर्म से ऊपर उठकर काम करना चाहिए, लेकिन जिस तरीके से कोई इंसिडेंट ऐसा हुआ कि जो राजवीर शेखावत है, उसके बाद में अरविंद राजपूत है, उसके बाद में गजराज नाथावत है और उसके बाद में कर्नल राज्यवर्धन राठौड़ है। एक कास्ट विशेष का पक्ष लेने को लेकर राजनीति में एक सैनिक होने के नाते, राज्य का मंत्री होने के नाते किस तरीके से कास्टिज्म को उन्होंने बढ़ावा दिया है और कास्ट को टारगेट करके और छांट कर मतलब दूसरी कास्ट के लोगों को लाइन हाजिर करने का प्रेशर भी करवाया है, जबकि जिनसे उनकी होटोक हुई है या जो जिम्मेदार ऑफिसर व एसएचओ था उसके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हुई।
ये एक जातिवाद जो राजनीति में चलता है, ये आर्मी के लेकर के और जिस विषय आज इस विषय को लेकर के जो हुआ है वो गलत है, क्योंकि राजनीति अलग चीज़ है और जातिवाद और जाति धर्म अलग होता है और अपराधी की कोई जाति और धर्म नहीं होता है। अपराध एक अपराध की श्रेणी में माना जाता है और वो मंत्री नहीं थे, मैं तो ये कहूँगा वो सैनिक कल्याण मंत्री थे, इसलिए उनको जातिगत झंझट से ऊपर उठ करके और जो कार्रवाई एक्चुअली जिसकी गलती है उसके साथ हो, निस्वार्थ वो एक सही कार्रवाई करने के लिए उनको आदेश देना चाहिए था। और उसमें एसएचओ और बाकी सभी लोग जिम्मेदार होते हैं, क्योंकि थाने का जो भी इंस्पेक्टर जो इंक्वायरी कर रहा है उसकी ओवरऑल जिम्मेदारी एसएचओ की अंडरटेकिंग होती है, तो उनको ये कार्रवाई एसएचओ को मार्गदर्शन करना चाहिए था। वो मंत्री नहीं है, एक सैनिक कल्याण मंत्री हैं, तो जाति धर्म से उनको ऊपर उठना चाहिए था, लेकिन ऐसा उन्होंने जैसा सुनने में आ रहा है नहीं किया।
राजस्थान में जितना जितने जिला सैनिक कल्याण कार्यालय है उसमें 80 फीसदी से ज़्यादा एक जाति विशेष के ऑफिसर्स लगाए हुए हैं। क्या ये किसी जातिवाद को बढ़ावा देने की श्रेणी में नहीं आता? क्या दूसरे लोगों में काबिल ऑफिसर नहीं है?
अगर मैं इस विषय में पूरी जानकारी नहीं रखता हूँ कि कितने सैनिक क्षेत्रों में जाति विशेष के लोग हैं, लेकिन जहाँ तक हो सके हमें भी जहाँ जाते हैं तो इसी प्रकार की सुनने में आता है और ये बहुत गलत है, क्योंकि यहाँ भी आके पूर्व सैनिकों के लिए वो जातिवाद का ही पक्ष लेना हो जाता है। इसलिए सैनिक कल्याण मंत्रालयों में, सैनिक कल्याण संगठनों में हर समाज के, हर धर्म के लोगों को जिम्मेदारी मिलनी चाहिए। और मैं तो ये कहता हूँ कि जातिवाद होना ही नहीं चाहिए, जो उसके काबिल हो और उस क्षेत्र का अधिकारी हो, जवान हो, उनको वहाँ पोस्टिंग मिलनी चाहिए।
तो ये थे हमारे बीच में कैप्टन साहब। बहुत बहुत धन्यवाद सर, आपने बड़ी निष्पक्षता से, निडरता के साथ में बात रखी और टीम JVP Media Group इसी तरीके से निष्पक्षता के साथ में अच्छाई और सच्चाई के साथ सदैव खड़ी है। जय हिंद।
जय हिंद।